Hello friends, once again welcome and welcome back to you all on my YouTube channel that is Archie Shubham Shandhi So guys, आप लोगों के साथ बहुत लंबा टाइम हो गया है, वीडियो जबनाते हुए Around 3-4 मन्थ हो चुके हैं हमें और आज आप लोगों को बता दूँ कि आज लास डेट है पंजाव उनिवरस्टी चंडिगर में रेजिस्ट्रेशन की तो अभी आपके बहुत सारे दोस्त ऐसे होंगे जिनको एडमिशन का नहीं पता होगा क्या है, कौन-कौन से कोर्स है, क्या चीज है और कब फोर्म भरना है, कब लास डेट है बहुत सारे स्टूडेट अभी ऐसे होंगे जो कन्फ्यूजन में होंगे जिने पता भी नहीं होगा कि ये कोर्स अवेडेबल है युनिवरस्टी में या नहीं तो आज की इस वीडियो में यही अपडेट आप लोगों के साथ शेर करने वाला हूँ तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए को और इस वीडियो को फैर ला दो जितने भी आपके दोस्ट पोस्ट ग्रेजुएशन प्रेजुएशन के बारे में जिसने कभी आपसे पूछा होता कि उसकी हेल्प हो जाए अगर उसने फॉर्म भरना है तो आज ही वो फॉर्म भर दे क्यूंकि आज लास्ट डेट है आप अगर important dates and schedule वाले section में जाते हो schedule वाले section में भी जाने के आपको ज़रूरत नहीं है यहां पर देखिए the last date for registration last date for registration 18 July 2024 और आज 18 July ही है तो 18 July 2024 आपकी admission की last date है registration form भरने की last date है इसके बाद आपको कोई भी मोका दोबारा नहीं मिलेगा कि आप PG admission के लिए register कर सको नहीं यहां से form fill up कर देना है और guys यह बाद मैं आपको बता दू कि बहुत सारे students को यह confusion होता है कि वह बाद में physical counseling में जाकर के admission ले लेंगे तो अगर आप physical counseling के लिए भी चाह रहे हो कि आपको physical counseling में admission मिले तो उस ते लिए भी आपको यहां पर register करना बहुत जरूरी है अगर आप अभी admission form नहीं बढ़ते हो तो आप physical counseling के लिए भी eligible नहीं होते हो यह बात ध्यान रखना अब आपको confusion होगा कि courses कौन-कौन से हैं तो भाई बहुत सारे courses है बहुत सारी MA है और सारे चीजों के बारे में MSC MA के बारे में हमारे चैनल पर है इसके लावा आप department and courses यहां से देख सकते हो अब जैसे आपको faculty of arts से करना है तो यहां पर अगर आप submit करते हो तो यहां पर सारे departments मिल जाएंगे इसमें entrance है नहीं है तो यहां पर criteria देखिए based on aptitude test लिखा हुआ है based on merit लिखा हुआ है तो यह सारी चीज़े आप लोगों को जो है वो पता चल जाएंगे तो अभी आप लोग यह देख करके यहां से online registration पर click करके आज की आज अपना form भर दीजिए आपके पास document कम है कोई दिक्कत नहीं है document आप छोड़ सकते हैं तो जल्दी से यह form भर यह मिलते हैं फिर आप लोगों को शाम को आज फिर मैं आपको बताऊंगा कि आगे अब आप लोगों को क्या करना है thank you so much for watching